दोस्तों, माथे पर तिलक लगाना हिंदू संस्कृति और धार्मिक आदतों का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसके पीछे कई मान्यताएं और परंपराएं हैं जो कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। आध्यात्मिकता के प्रतीक। माथे पर तिलक धारण करने का प्राथमिक उद्देश्य व्यक्ति को आध्यात्मिकता का प्रतीक बनाना है। यह उसकी धार्मिक आदतों और आस्था का प्रदर्शन है। देवताओं का आशीर्वाद। तिलक को धारण करने से विशेष ध्यान देवताओं की ओर आकर्षित होता है। तिलक देवताओं के आशीर्वाद का प्रतीक होता है और व्यक्ति को सुरक्षा और कल्याण की कामना करता है। ग्रंथों का प्रतीक। हिंदू धर्म में अनेक प्रकार के धार्मिक ग्रंथ हैं जिन्हें सम्मान दिया जाता है। माथे पर तिलक धारण करने से ग्रंथों का प्रतीक होता है और उनके महत्व का दर्शन कराता है। त्रिपुंडा तिलक। हिंदू धर्म में विभिन्न संप्रदायों में त्रिपुंडा तिलक लगाई जाती है। यह तिलक तीन धारा में बटी जाती है और उनका प्रतीक है जो शिव, विष्णु और ब्रह्मा की प्रतिष्ठा का प्रदर्शन करता है। समर्पण का प्रतीक। माथे पर तिलक धारण करने से व्यक्ति अपने आप को ईश्वर को समर्पित करता है। यह व्यक्ति की साधना, भक्ति और सेवा का प्रतीक होता है। सौभाग्य और सौभाग्यता का प्रतीक। तिलक को सौभाग्य, धन, सुख, समृद्धि और खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। इसे धारण करने से व्यक्ति के जीवन में उत्कृष्टता आती है और उसकी कल्याणकारी भावना जागृत होती है। देश धर्म के प्रतीक। माथे पर तिलक धारण करना एक राष्ट्रीय और सामाजिक पहचान का प्रतीक है। यह व्यक्ति की गौरवशाली परंपरा, अपने देश और धर्म के प्रति समर्पण को प्रदर्शित करता है। आदर्शता का प्रतीक। तिलक व्यक्ति की आदर्शता और सद्भावना का प्रतीक होता है। इसे धारण करने से व्यक्ति दूसरों के प्रति सम्मान भाव और नम्रता का संकेत देता है। स्वास्थ्य और हीलिंग का प्रतीक। हिंदू आयुर्वेद में माथे पर तिलक धारण करने की आदत को स्वास्थ्य और उपचार के लिए भी महत्व दिया जाता है। यह मस्तिष्क और शरीर के ऊर्जा प्रभाव को संतुलित करने का कार्य करता है। विभिन्न सामाजिक और आदिवासी समुदायों का प्रतीक। तिलक धारण करने से प्रथा भारत के विभिन्न सामाजिक और आदिवासी समुदाय में पाई जाती है। इससे व्यक्ति अपनी सामुदायिक और सामाजिक पहचान का प्रदर्शन करता है और समाज के साथ होने का संकेत देता है।